इस कहानी की शुरुआत में हम एक पार्क में बैठे दो डॉग को देखते हैं, जिसका नाम था मैक्स और ड्यूक। पार्क में जहां सारे डॉग छोटे छोटे बच्चों के साथ खेल रहे थे और एंजॉय कर रहे थे, वहीं मैक्स और ड्यूक चुपचाप एक जगह पर बैठे हुए थे, क्योंकि उन्हें बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। अब मैक्स और ड्यूक के पास एक डॉग आता है जो उन्हें बताता है कि तुम दोनों के चाहने या ना चाहने से कुछ भी नहीं होता, क्योंकि समय के साथ सब कुछ बदल जाता है और जब इंसानों के घर एक छोटा सा बेबी आता है तो हम डॉग की वैल्यू कम हो जाती है। वो दोनों को उस डॉग की बातों पर विश्वास नहीं होता और जब वो दोनों अपनी ऑनर केटी के साथ पार्क से घर जा रहे होते हैं तो रास्ते में चक नाम के एक लड़के का एक्सीडेंट हो जाता है। केटी ये देखकर चक की मदद करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन चक को ज्यादा चोट नहीं आई थी और वो पूरी तरह से ठीक था। अब चक और केटी एक दूसरे को पसंद करने लगे थे और जल्दी वो शादी भी कर लेते हैं, जिसके बाद उनके यहाँ एक छोटा सा क्यूट सा बेबी होता है, जिसका नाम वो लियम रखते हैं। लियम जब छोटा था तो अक्सर ड्यूक और मैक्स को परेशान करते रहता था।